साथियों, KV techniques चैनल पर आपका स्वागत है। अगर आप मध्य प्रदेश से हैं या मध्य प्रदेश के कर्मचारी हैं तो आप चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए और पास वाली बेल पर प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो साथियों, बिना समय गंवाए जानकारी को स्टार्ट करते हैं।
साथियों, छः महीने बाद भी छठवें वेतनमान की तीसरी किस्त नहीं मिली। कर्मचारी हुए लामबंद, कर्मचारी हुए एकजुट। शिक्षक संघ ने नवीन संवर्ग के प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय और उच्च माध्यमिक शिक्षकों की विभिन्न समस्याओं से लेकर बुधवार को विकासखंड शिक्षा अधिकारी को बीओ को ज्ञापन सौंपकर निराकरण की मांग की। बीओ लोकेंद्र सोहनी को दिए गए ज्ञापन में बताया कि शासन के निर्देशानुसार छठवें वेतनमान की तीसरी किस्त का भुगतान अप्रैल 2020 में किया जाना था, लेकिन छह माह से अधिक समय हो जाने के बाद भी आज तक तीसरी किस्त का भुगतान नहीं किया गया। उक्त किस्त का भुगतान शीघ्र किया जाए। वहीं सातवें वेतनमान का भुगतान शासन के निर्देश अनुसार अक्टूबर नवंबर 2019 में किया जाना था, जो आपके द्वारा मार्च अप्रैल 2020 में किया गया।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
अक्टूबर 2019 से फरवरी 2020 तक सातवें वेतनमान की बढ़ी हुई राशि का भुगतान आज तक नहीं किया गया। शीघ्र भुगतान किया जाए। विकासखंड के कई संकुलों में पदस्थ शिक्षकों की सेवा पुष्टि का अनुमोदन होने के बावजूद उन्हें छठे वेतनमान की दूसरी किस्त का एरियर आज तक नहीं दिया गया। शीघ्र भुगतान किया जाए। इसी प्रकार प्राथमिक शिक्षकों की क्रमोन्नति का वेतन विगत चार माह से आदेश होने के बाद भी नहीं दिया गया। क्रमोन्नति वेतनमान और एरिया राशि का शीघ्र भुगतान किया जाए। वहीं जिन शिक्षकों की 12 वर्ष पूर्ण हो चुके हैं, उन्हें क्रमोन्नति के प्रस्ताव बुलवाकर सहायक आयुक्त कार्यालय में भेजने की कार्रवाई की जाए। कैबिनेट के 25 बिंदु तय। आइए देखते हैं कौन से ये महत्वपूर्ण बिंदु। टाइगर रिजर्व चिड़ियाघर के प्रवेश शुल्क के 30 करोड़ पर वित्त विभाग की नजर। वित्तीय दिक्कतों की जूझ रही सरकार अब चिड़ियाघरों, टाइगर रिजर्व, नेशनल पार्क और सेंचुरी में प्रवेश शुल्क से एकत्रित होने वाली राशि को भी अपने खाते में रखना चाहती है। वित्त विभाग ने प्रस्ताव दिया कि इस राशि को विकास निधि में रखा जाए। इस पर गुरुवार को होने वाली कैबिनेट बैठक में चर्चा की जाएगी। प्रवेश शुल्क से सालाना 25 से 30 करोड़ रुपए एकत्रित होते हैं। कोविड ईयर के कारण इस बार 15 करोड़ भी एकत्रित नहीं हुए हैं। वन विभाग ने इस राशि के उपयोग के लिए खुद विकास नीति बना रखी है। हर सेंचुरी नेशनल पार्क का अलग अलग खाता है, जिससे यह पैसा एकत्रित होता है। फिर इसी पैसे के खर्च का प्रस्ताव तैयार होता है, जिसे राज्य स्तर पर गठित कमेटी मंजूर करती है। कैबिनेट में इसके साथ ही 25 प्रस्ताव पर चर्चा होगी। इसमें इंदौर, ग्वालियर और रीवा की सरकारी प्रेस को बंद करना, Madhya Pradesh power transmission company द्वारा 800 करोड़ के लोन पर राज्य सरकार की गारंटी, पशुपालन विभाग में डेयरी को भी जोड़ना, मध्य प्रदेश नर्सिंग शिक्षण संस्था की मान्यता से जुड़े नियमों में संशोधन आदि शामिल रहेंगे। इंदौर सहित मध्य प्रदेश के चार जिलों से गुजरेगी दिल्ली मुंबई कॉरिडोर। MP का होगा कायाकल्प। विशेष खबर इंदौर से। लोक निर्माण मंत्री श्री गोपाल भार्गव ने कहा है कि दिल्ली मुंबई कॉरिडोर को जोड़ने वाली एक सौ किलोमीटर लंबाई वाले फोर लेन इंदौर देवास उज्जैन आगर गरोठ मार्ग प्रदेश के विकास में मील का पत्थर साबित होगी। इसके निर्माण से प्रदेश के आर्थिक विकास को नई गति मिलेगी। उन्होंने बताया कि दिसंबर 20 तक इस मार्ग का अवार्ड पारित कर दिया जाएगा। मंत्री श्री भार्गव ने कहा कि भारत सरकार की अति महत्वाकांक्षी दिल्ली मुंबई कॉरिडोर का 244 किलोमीटर हिस्सा मध्य प्रदेश से होकर गुजरेगा। इस महत्वाकांक्षी परियोजना पर भारत सरकार द्वारा एक लाख करोड़ रुपए की राशि व्यय की जा रही है। इस मार्ग को 2023 तक पूर्ण करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। उन्होंने बताया कि दिल्ली मुंबई मार्ग का लाभ संपूर्ण मध्य प्रदेश को प्राप्त हो सकेगा। इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार से अनुरोध पर केंद्र सरकार द्वारा इंदौर, देवास, उज्जैन, आगर गरोड तक एक सौ तिहत्तर किलोमीटर वाले फोर लेन सड़क मार्ग के निर्माण की स्वीकृति प्रदान की गई। उन्होंने कहा कि इस मार्ग के निर्माण के लिए ग्वालियर से देवास, भोपाल से देवास, इंदौर मार्ग से भी जुड़ जाएंगी। परिणाम स्वरूप मध्य प्रदेश के सभी अंचल के लोग इस कॉरिडोर का लाभ उठा सकेंगे। उन्होंने कहा कि इस कॉरिडोर के निर्माण से मध्य प्रदेश में रोजगार के नए अवसर पैदा होंगे। ओल्ड पेंशन को लेकर बड़ी खबर, पुरानी पेंशन के लिए कर्मचारी हुए लामबंद। ज्ञात हो कि केंद्र सरकार ने 2004 से तथा मध्य प्रदेश सरकार ने 2005 के सभी कर्मचारियों की पेंशन बंद कर नेशनल पेंशन स्कीम एनपीएस के तहत बीमा कंपनियों के माध्यम से पेंशन दी जा रही है, जिसमें वेतन से 10% कर्मचारी का अंशदान और 10% सरकार का अंशदान एनएसडीएल के माध्यम से सरकार द्वारा शेयर मार्केट में लगाया जा रहा है। सेवानिवृत्ति के बाद जमा अंशदान से कर्मचारी द्वारा बीमा कंपनियों का एन्युटी फॉर्म खरीदना अनिवार्य है, जिसके ब्याज पर कर्मचारियों को एक निश्चित राशि वर्तमान में 500 से लगाकर 2000 रुपये पेंशन के रूप में निर्धारित होती है। वहीं विधायक सांसद हर बार चुनाव जीतकर अलग अलग पेंशन के हकदार हो जाते हैं। इस तरह विधायक सांसद चार चार पाँच पाँच पेंशन के रूप में लाखों रुपए अन्य सुख सुविधाओं का लाभ उठाते हैं। अपने संशोधन में प्रांतीय अध्यक्ष डी के सिंगोर ने मांग की है कि यदि एनपीएस इतनी अच्छी योजना है तो विधायक सांसद भी अपने वेतन के अंशदान कटवाकर उनके ब्याज से पेंशन क्यों नहीं लेते। प्रांतीय प्रवक्ता संजीव सोनी ने बताया कि शिक्षाकर्मी, गुरुजी, संविदा शिक्षक अध्यापक काल में शुरू से तेरह वर्षों तक एक रुपये की कटौती नहीं हुई है, जिससे वे नवीन शिक्षक संवर्ग में कर्मचारियों के खाते में ज्यादा राशि जमा नहीं होने के कारण भी बहुत से कर्मचारियों को सेवानिवृत्ति के बाद 400 से लगाकर 700 रुपये पेंशन बन रही है। आंदोलन में भाग लेने वाले कर्मचारियों ने मांग की है कि उन्हें शिक्षाकर्मी, गुरुजी, संविदा शिक्षक का सेवाकाल की गणना कर ग्रेजुएटी और पेंशन का लाभ दिया जाए तथा पूरक शैक्षिक अर्हताओं को शिथिल करते हुए मृत कर्मचारियों के परिवार को अनुकंपा का लाभ भी दिया जाए। सभी कर्मचारी रैली के रूप में एनपीएस हाय हाय, पुरानी पेंशन बहाल करो, एक देश एक विधान की पेंशन का भी एक समान के बुलंद नारों के साथ भ्रमण करते हुए एसडीएम कार्यालय जाकर तहसीलदार महोदय को मुख्यमंत्री एवं प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। आखिरी और बड़ी खबर, बैंक कर्मचारियों की स्ट्राइक।
कर्मचारी गए हड़ताल पर। विशेष खबर नई दिल्ली से। भारत में बैंक स्ट्राइक की घोषणा कर दी गई है। बैंक कर्मचारी 26 नवंबर 2020 को हड़ताल पर रहेंगे। हड़ताल का आह्वान एवं ऐलान एआईबीए द्वारा किया गया, जिसके बाद में एआईबीईए ने समर्थन दे दिया है। केंद्रीय ट्रेड यूनियनों के साथ एक साथ आ जाने के कारण हड़ताल के 100 प्रतिशत सफल होने की संभावना बढ़ गई है। यह हड़ताल केंद्र सरकार की श्रम विरोधी नीतियों के खिलाफ की जा रही है। हड़ताल में अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ एआईबीईए ने भी शामिल होने का ऐलान किया है। इस हड़ताल का प्रतिनिधित्व एआईबीए कर रही है। एआईबीए भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई और इंडियन ओवरसीज बैंक को छोड़कर ज़्यादातर बैंकों का प्रतिनिधित्व करता है। इस हड़ताल में करीब तीस हजार बैंक कर्मचारी शामिल हैं।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.